हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रशांत चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Pc Classes. आज हम क्लास ट्वेल्व का व्यष्ठि अर्थशास्त्र से चैप्टर थ्री उत्पादन तथा लागत का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लाए हैं। टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन है इसमें है और सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सारा क्वेश्चन को आप बढ़िया से देखिए और इसे याद कर लीजिए क्योंकि आने वाले एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। चलिए क्वेश्चन सिलसिले को बढ़ाते हैं आगे। और फर्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप देख पा रहे हैं MCQs है टोटल। और पहला क्वेश्चन है, आगत को आगत को निर्गत में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है उत्पादन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, फर्म के द्वारा उत्पादित वस्तुओं को बाजार में बेचने से प्राप्त राशि क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर होगा आगम कहलाती है। क्वेश्चन थ्री, आगत तथा निर्गत के बीच तकनीकी संबंध को क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा थ्री का सी नंबर होगा, यानी उत्पादन फलन इसका उत्तर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर और अंतिम को देखते क्वेश्चन चार नंबर। क्वेश्चन चार में कहा कि उत्पादन फलन यानी Q बराबर F L के में Q क्या प्रदर्शित करता है? तो चार का उत्तर हो जाएगा ए नंबर, यानी उत्पादित वस्तु की अधिकतम मात्रा, ये होगा इसका सही उत्तर। बढ़ते हैं क्वेश्चन फाइव की ओर। क्वेश्चन फाइव में कहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन में, कि उत्पादन के दो कारकों के विभिन्न संयोगों से किसी वस्तु के उत्पादन की समान मात्रा को प्रदर्शित करने वाला वक्र क्या कहलाता है? तो क्वेश्चन पाँच का जो सही उत्तर होगा वो होगा ए नंबर, यानी समुत्पाद वक्र कहलाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर और नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन सिक्स और सेवन में। क्वेश्चन सिक्स कहता है दो समुत्पाद रेखाओं के बीच की दूरी क्या व्यक्त करती है? तो क्वेश्चन छः का जो आंसर होगा वो ए नंबर बनेगा, यानी उत्पादन स्तर में अंतर। क्वेश्चन सेवन, जिस समयावधि में उत्पादन के सभी साधन परिवर्तनशील होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो क्वेश्चन सात का जो आंसर होगा वो होगा दीर्घकाल, यानी लॉन्ग टर्म। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन एट नाइन एट में कहा है कि उत्पादन के आगतों का स्थिर आगत तथा परिवर्ती आगत में विभाजन किस काल से संबंधित है? तो क्वेश्चन आठ का जो उत्तर होगा वो होगा बी, यानी अल्पकाल, यानी शॉर्ट टर्म। बढ़ते क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। ह्रासमान सीमांत उत्पादन का संबंध डैश से है, यानी किस से है? तो नौ का जो उत्तर होगा वो होगा अल्पकाल, ये भी शॉर्ट टर्म होगा, ए नंबर। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन दस और ग्यारह एक साथ पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन दस में कहा है कि एक परिवर्ती साधन का सीमांत उत्पाद का वक्र उल्टा यू आकार का क्यों होता है? तो सही उत्तर से होगा दस नंबर का सी नंबर ऑप्शन, यानी परिवर्ती अनुपात के नियम नियम के कारण होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या कहा देखिए कि औसत उत्पाद औसत उत्पादन सीमांत उत्पादन के बराबर कब होता है? जब, ऑप्शन दिया है चार ऑप्शन आपके पास, तो सही उत्तर होगा ग्यारह नंबर का ऑप्शन नंबर सी, यानी औसत उत्पादन का अधिकतम होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। नेक्स्ट सवाल देखिए ये है, ग्यारह सवाल तक बढ़ गए। अब बढ़ते हैं इधर से हम नेक्स्ट सवाल, यानी ग्यारह तक हो गया, बारह बढ़ते हैं। बारह में देखिए क्या लिखा गया है, बारह में कि उत्पादन के जिस स्तर पर, क्वेश्चन नंबर बारह में देखिएगा कि उत्पादन के जिस स्तर पर परिवर्ती साधन का सीमांत उत्पादन शून्य होता है उस स्तर पर कुल उत्पाद क्या होता है? तो इसका सही उत्तर होगा बारह नंबर का ए नंबर, यानी अधिकतम होता है, यानी मैक्सिमम होता है। क्वेश्चन तेरह में कहा है किसी परिवर्ती साधन यानी एल का औसत उत्पाद ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? औसत उत्पादन ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? तो इसका सही उत्तर होगा तेरह का तेरह का उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर ए, यानी क्यू अपॉन एल, यानी क्यू बाई एल होगा इसका सही उत्तर। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फिफ्टीन एक साथ पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन कहा कि परिवर्ती साधन की मात्रा के सापेक्ष कुल उत्पादन में परिवर्तन की दर क्या कहा जाता है? फोर्टीन नंबर का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सीमांत उत्पादन। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। पैमाने के प्रतिफल संबंध, फिफ्टीन में क्या पूछा देखिएगा कि पैमाने के प्रतिफल संबंध डैश से होता है। तो इसका सही उत्तर होगा फिफ्टीन नंबर का बी नंबर, यानी लॉन्ग टर्म दीर्घकाल। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन सोलह में देखिए क्या कहा गया कि जब उत्पादन के सभी आगतों में आनुपातिक वृद्धि करने से उत्पादन में आनुपातिक वृद्धि से कम अनुपात में वृद्धि होती है तो इसे क्या कहा जाता है? तो सोलह का जो उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी पैमाने का ह्रासमान प्रतिफल। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। सत्रह अठारह बढ़ते हैं। सत्रह में कहा गया है किसी वस्तु के उत्पादन के लिए उत्पादन के आगतों पर किए गए खर्च क्या कहलाते हैं? तो सत्रह का जो उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लागत कहलाते हैं, खर्चा लागत ही होगी होती है। क्वेश्चन अठारह बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस वक्र का आकार अतिपरवलयीय होता है? तो वो अठारह का जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, औसत स्थिर लागत। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन उन्नीस में कहा कि औसत लागत, उन्नीस में कि औसत लागत सीमांत लागत से अधिक कब होता है? जब, तो इसका सही उत्तर होगा उन्नीस का ए नंबर, यानी जब औसत लागत घट रही होती है तब सीमांत लागत औसत लागत सीमांत लागत से अधिक होती है। और आज का अंतिम सवाल जो है वो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बीस है। क्वेश्चन बीस में देखिए क्या कहा गया है कि अल्पकालीन औसत लागत वक्र का आकार यू आकार का होता है क्योंकि, ऑप्शन नंबर इसका सी बनेगा, यानी ए और बी दोनों। अब देख लीजिएगा, ये टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन था इकोनॉमिक्स से क्लास ट्वेल्व का, चैप्टर थ्री उत्पादन तथा लागत। ऐसे ही और भी बेहतरीन सवाल आपके सामने हम लेकर आएंगे हर एक सब्जेक्ट का, जितने भी आर्ट्स के सब्जेक्ट होते हैं, हिंदी से, इंग्लिश से, हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, पॉलिटिकल से, इकोनॉमिक्स से, हर एक सब्जेक्ट सवाल लेकर आएंगे। बस आप वीडियो को ज़रूर देखिए और इसे प्यार दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए।